वन मित्र पोर्टल पर डाले गए आदिवासियों के आवेदन अस्वीकृत होने के बाद जिला स्तरीय समिति ने आदिवासियों की प्रत्यक्ष सुनवाई की। इस सुनवाई के बाद तय होगा कि आदिवासियों को पट्टे दिए जाएंगे या नहीं। देखिए रिपोर्ट। वन भूमि पर पट्टे पाने के लिए वन मित्र पोर्टल पर डाले गए आदिवासियों के आवेदन अस्वीकृत हो गए थे। इसे लेकर जिला स्तरीय समिति ने शुक्रवार को आदिवासियों की प्रत्यक्ष सुनवाई की। इस सुनवाई में बड़ी संख्या में आदिवासी पहुंचे। आपको बता दें कि कलेक्टर मनीषा सिंह के निर्देश पर फॉरेस्ट व आदिम जाति कल्याण विभाग ने पुनः सुनवाई का मौका दिया है। आदिम जाति कल्याण विभाग के सहायक आयुक्त बी के शुक्ला ने सुनवाई की जानकारी साझा करते हुए बताया कि कलेक्टर के निर्देश पर सुनवाई की जा रही है। सुनवाई के बाद इसमें निर्णय कर पोर्टल पर अपलोड किया जाएगा। सुनवाई के दौरान अंठानवे से ज्यादा आवेदकों ने अपनी बात कही है।
ये जो वनमित्र पोर्टल पर जो पट्टे अप्लाई किए थे लोगों ने, है ना, वो पट्टे उपखंड स्तरीय समिति द्वारा अमान्य कर दिए गए हैं। तो जिला स्तरीय समिति ने कलेक्टर साहब के निर्देश पर ये कहा गया है कि इनको सुनवाई का मौका दिया जाए और सुनवाई का मौका देने के लिए हम लोग सुनवाई कर रहे हैं। एक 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 को हम सुनवाई करके ये ये पूछ रहे हैं कि इनके पास तेरह बारह दो हज़ार पाँच के पूर्व का कोई भी प्रमाण पत्र है, कोई भी साक्ष्य है, इसके अलावा ये क्या कहना चाहते हैं, वो सब इनसे अपील के तौर पर हम ले रहे हैं, है ना। और उसके बाद जो है ना, हमें निर्णय करके, मतलब आदरणीय कलेक्टर साहब को निर्णय करके, जो हमारी जिला वन अधिकार समिति है वो निर्णय करके और वनमित्र पोर्टल पर अपलोड करना। हाँ नहीं, उसमें तो ऑलरेडी इनके पहले से ही दस्तावेज लगे हुए हैं, ऑलरेडी इनके दस्तावेज पहले से ही लगे हुए हैं जो इन्होंने ग्राम वन अधिकार समिति को दिए थे। उसके बाद वहाँ से आए हैं, उपखंड स्तरीय समिति में आए हैं, उपखंड स्तरीय समिति से वो निरस्त हुआ हुआ है और निरस्त होने के बाद जिला स्तरीय समिति में आए हैं। जिला स्तरीय समिति में कलेक्टर साहब के आदेशानुसार इन्हें अपील का मौका दिया गया है कि इनकी अपील सुनी जाए। अट्ठानवे प्रकरण।
हालांकि ये स्पष्ट नहीं है कि इस सुनवाई का कितना फायदा आवेदकों को होगा। MP News के लिए इंदौर से धर्मेंद्र यादव की रिपोर्ट।